तो आज मैं आपके साथ दही के रायते की रेसिपी शेयर करूंगी यह रायता बहुत ही इजी है बनाना जटपट बन जाता है और इसको आप अपने आपको हाइड्रेट रखने के लिए बना सकते हो गर्मियों में हाइड्रेट ही रहना चाहिए तो यह बहुत ही अच्छी रे और हाफ केजी मैंने आपर दही लिया है अब हम उसमे खीरा डालेंगे मैंने सारे वेजीटेबल्स को छोटे-चोटे पीसिस में चॉप कर लिया है आप चाहे तो उसको कदुकस कर लें पर इस तरीके से भी ठीक है मिर्च में डाल रहे हूं एक मिर्च का मैंने आपर यूस क रेकॉर्डिंग लेंगे मैं सेनह नमक का यूज करती हूं मोस्ली क्योंकि सेनह नमक बहुत हल्दी होता है तो आप कोई भी स्वाल्ट का यूज कर सकते हो अब हम उसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे यह जितना इजी बनाने में है उससे बहुत ज़्यादा टेस्टी खाने में है इस सभी को बहुत पसंद आता है बच्चों से लेकर के बड़ो तक तो गर्मी का मौसम हो तो अपने आपको हमें हाइडरेट रखना होता है तो सिंपल नहीं खाने से अच्छा है कि आप यह बना कर खाएं जो कि बहुत इजी है बनाना और इसमें ज्यादा कोई प्रॉबलम भी नहीं है तो आप यह बना कर खाओ बहुत अच्छा लगता है तो मैं इसको उपर से गानिशिंग कर रही हूं लाल मिर्च पाउडर से लाल मिर्च पाउडर बिल्कुल ऑप्शनल है अगर आप चाहते हो तब ही यूज़ करो सो मैंने इसकी प्लेटिंग कर द आती है सो गाइज आप इसको बनाओ और यह आपको ज़रूर पसंद आएगी और आपके कैसी लगी मुझे कमेंस में बताओ और आपकमिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें